question number 2 find the area of the region bounded by y square equal to 9x, x equal to 2, x equal to 4 and the x-axis in the first quadrant तो इस question में हमें bounded region का area find करना है तो पहले हमें इसके लिए इसका graph draw करना होगा और यह y square equal to 9x है तो यह पाराबोला के equation दिया हुआ है और यह पाराबोला draw कर लिया और तो लाइन के equation given दिये है एक x equal to 2 सबको इससे 2 लेते हैं और यह x equal to 4 और x equal to 2 और इस वाले region का हमें area find करना है first quadrant है और कर्प की equation है y square equal to 9x therefore required bounded region equal to integral 2 to 4 और यह होगा y dx और हम यहां से y निकाल लेंगे y equal to होगा under root 9x तो यह होगा 3 root x तो हम इससे y की value को यहां पर put करेंगे और 3 constant है तो इसको हम integral से outside लेते हैं x to the power 1 by 2 dx और फिर हम इसको integrate करेंगे तो यह होगा x to the power 3 by 2 और यह 2 by 3 2 to 4 तो इक्वल तो 3 into 2 upon 3 और फिर हम limit put करेंगे यह होगा 4 to the power 3 by 2 minus 2 to the power 3 by 2 इसमें 3 से 3 cancel हो रहा है और इस 4 को लिख सकते हैं 2 whole square और यह होगा 2 root 2 इसमें 2 से 2 cancel हो रहा है और 2 का क्यूँ 8 8 minus 2 root 2 और answer हम यहाँ पे भी छोड़ सकते हैं या अगर हम इसको multiply करेंगे तो यह होगा 16 minus 4 root 2 square unit answer जशएब जायूज आडिकर झखाउब और यह होगा है और यह होगा 16 minus 4 ऑल बदोजब प्रू़ प्रकाउब और मातमीरा इसकते हैं और इसकते हैं जाएधाब हैं यह होगा है और मेरिए। ऑपकाउश सकते हैं